नमस्ते छात्रों, YouTube channel India old age में एक बार फिर से आपका स्वागत है। आज हम इस वीडियो में पढ़ेंगे देवगिरि के यादव वंश के बारे में, ठीक है। तो देखिएगा, इससे पहले हमने जो वर्धन वंश था और वर्धन वंश की जो राजनीतिक व्यवस्था थी, वर्धन वंश की जानकारी के स्रोत थे, इन चीज़ों के बारे में जानकारी प्राप्त की थी। यदि आप लोगों ने हमारे YouTube channel India old days को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें और वीडियोज़ को लाइक और शेयर करें तथा बेल आइकन को दबाएं ताकि नए नोटिफिकेशन मिलें और आप इतिहास विषय की अच्छे से एग्जाम की तैयारी कर सकें, ठीक है। तो देखिए, पढ़ते हैं देवगिरि के यादव वंश का इतिहास। यादव वंश भारतीय इतिहास में बहुत प्राचीन है। राष्ट्रकूटों और चालुक्यों के उत्कर्ष काल में यादव वंश के राजा अधीनस्थ सामंत राजाओं की स्थिति रखते थे, लेकिन जब चालुक्यों की शक्ति क्षीण हुई तो वे स्वतंत्र हो गए और वर्तमान औरंगाबाद जिला महाराष्ट्र राज्य में स्थित देवगिरि, जो आधुनिक दौलताबाद है, को केंद्र बनाकर उन्होंने अपने उत्कर्ष का प्रारंभ किया। सुबाहु के पुत्र द्रिधा प्रहर कल्याणी के चालुक्यों के सामंत थे। द्रिधा प्रहरा के पुत्र राजा सुवर्णाचंद्र ने 850 ईस्वी में यादव साम्राज्य की स्थापना की और इस यादव राजवंश का पहला शासक बना। देवगिरि के यादव वंश का राज्यकाल 850 ईस्वी से 1334 ईस्वी तक माना जाता है। इनका साम्राज्य इनके उत्कर्ष के समय तुंगभद्रा नदी से लेकर नर्मदा नदी तक विस्तृत था, जिसके अंतर्गत वर्तमान महाराष्ट्र, उत्तरी को कर्नाटक तथा मध्य प्रदेश के कुछ क्षेत्र आते हैं। उनकी राजधानी देवगिरि वर्तमान दौलताबाद थी। वे मराठी भाषा के महान संरक्षक माने जाते हैं। महाराजा सिंघन द्वितीय के समय यह राजवंश अपने उत्कर्ष पर था। चालुक्य नरेश सोमेश्वर चतुर्थ के निर्बल शासनकाल में उसका यादव सामंत भिल्लम, जो ग्यारह सौ सत्तासी से ग्यारह सौ इक्यानवे ईस्वी में अपनी स्वतंत्रता स्थापित करने वाला प्रथम महत्वाकांक्षी व्यक्ति था, उसने चालुक्य राज्य पर आक्रमण कर उसके उत्तरी जिलों पर अधिकार कर लिया। उसके दबाव के फलस्वरूप सोमेश्वर चतुर्थ को अपनी राजधानी कल्याणी छोड़कर बनवासी में शरण लेनी पड़ी। कल्याणी पर यादवों का अधिकार हो गया, परंतु होयसल नरेश बल्लाल द्वितीय ने ग्यारह सौ इक्यानवे ईस्वी के लगभग सोरतुर तथा लकुंडी के युद्धों में भिल्लम को पराजित कर दिया। भिल्लम लड़ता हुआ मारा गया तथा बल्लाल उसके राज्य की उत्तरी सीमा कृष्णा नदी तक बढ़ गया। भिल्लम ने देवगिरी नामक नगर की स्थापना की तथा उसे अपनी राजधानी बनाया था। भिल्लम के बाद उसका पुत्र जैतुगी राजा बना। उसने वारंगल के काकतीय शासक रुद्र के ऊपर आक्रमण कर उसकी हत्या कर दी तथा उसके भतीजे गणपति को बंदी बना लिया। रुद्र के भाई महादेव के काल में संभवतः है पुनः यादवों तथा काकतियों में युद्ध हुआ। ग्यारह सौ निन्यानवे ईस्वी में महादेव की मृत्यु के बाद जैतुगी ने उसके पुत्र गणपति को मुक्त कर दिया तथा उसे वारंगल की गद्दी पर बिठाया। जैतुगी का पुत्र तथा उत्तराधिकारी सिंघन, जो 1210 से बारह ईस्वी में हुआ, वह यादव वंश का सर्वाधिक शक्तिशाली शासक था। तो यादव वंश का सर्वाधिक शक्तिशाली शासक कौन था? सिंघन। उसने होयसल नरेश बल्लाल के विरुद्ध पुनः संघर्ष प्रारंभ किया। बल्लाल कई युद्धों में परास्त हुआ तथा सिंघन ने पुनः उससे उन सभी प्रदेशों को जीत लिया जिन्हें भिल्लम को हराकर बल्लाल ने जीता था। उसने गुजरात पर भी आक्रमण कर वहां अपना अधिकार स्थापित कर लिया। दक्षिणी कोंकण के शिलाहार शासक भोज द्वितीय ने अपनी स्वाधीनता घोषित की, जिसे परास्त कर सिंघन ने दक्षिणी कोंकण को अपने राज्य में मिला लिया। इस प्रकार उसके राज्य में समस्त पश्चिमी तथा मध्य दक्षिण के प्रदेश सम्मिलित हो गए। यादव वंश का अंतिम स्वतंत्र शासक रामचंद्र हुआ। 1309 ईस्वी में उसके राज्य पर अलाउद्दीन खिलजी के आक्रमण हुए। यादव पराजित किए तथा रामचंद्र ने अलाउद्दीन के सेनापति मलिक काफूर के सम्मुख आत्मसमर्पण कर दिया। ठीक है, तो देखिएगा ये था यादव वंश। आगे हम आपको और इसी प्रकार से वीडियो दिखाएंगे, तो बने रहें YouTube channel IndiaOldDays पे।